बॉलीवुड के दिग्गज कलाकारों में एक नाम शुमार होता है Feroz Khan का, जिन्होंने फिल्मों में नायक से लेकर खलनायक तक के सभी किरदार निभाए थे। ये जिस भी किरदार को निभाते थे उसमें एक अलग ही जान डाल देते थे, इसलिए दर्शकों ने इनके नायक और खलनायक वाले किरदारों को काफी पसंद किया था। भले ही आज हमारे बीच ना हो, लेकिन दर्शक आज भी इन्हें भूल नहीं पाए हैं। आज भी दर्शक जब भी इनकी कोई फिल्म देखते हैं तो इन्हें याद जरूर करते हैं। लेकिन आज हम आपको इनकी फिल्मों के बारे में नहीं, बल्कि इनके आलीशान घर के बारे में बताने वाले हैं, जो इन्होंने अपने शान और शौकत से कमा कर बनाया था और जो दिखने में बेहद लग्जूरियस और आलीशान दिखता है, जिसे आज वो अपने बच्चों और परिवार के लिए छोड़ गए हैं। तो चलिए जानते हैं बेहतरीन कलाकार Feroz Khan के इस आलीशान घर के बारे में। Feroz Khan का जन्म 25 सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस को बेंगलुरु में हुआ था। इन्होंने अपनी शुरुआती पढ़ाई बिशप कॉटन बॉयज स्कूल और Saint German boys high school से पूरी की। अगर बात करें इनके अभिनय करियर की तो आपको बता दें इन्होंने अपने अभिनय करियर की शुरुआत साल 1960 की फिल्म दीदी से की थी। इस फिल्म में इन्होंने एक सहायक अभिनेता के तौर पर काम किया था, जिसके बाद इन्हें अगले पाँच सालों तक ज्यादातर फिल्मों में सहायक अभिनेता के तौर पर काम करने का मौका मिला। इन फिल्मों को करने के बाद साल 1965 में फिल्म ऊंचे लोग में इन्हें काम करने का मौका मिला। इस फिल्म में Feroz Khan के सामने अशोक कुमार और राजकुमार जैसे बड़े कलाकार थे। इस फिल्म के बाद मानो जैसे कि इनके सामने फिल्मों की लाइन लग गई, जिनमें इन्होंने बॉलीवुड इंडस्ट्री को एक से बढ़कर एक फिल्में दी, जिनमें आरज़ू, Janbaaz और Kala Sona जैसी फिल्में शामिल हैं। इन फिल्मों को करने के बाद इन्होंने कई और फिल्मों में काम किया, जिनमें इन्होंने बतौर खूंखार खलनायक की भूमिका निभाई, जिनमें से इनकी कुछ फिल्में हैं कबीला और खून और पसीना। इन्हें आखिरी बार साल 2007 में आई फिल्म welcome में देखा गया था। जब ये इस फिल्म की शूटिंग ही कर रहे थे तभी इन्हें एक दिन पता चला कि इन्हें कैंसर है, जिसके कारण ये काफी दिनों तक इस बीमारी से जूझते रहे और कुछ समय बाद यानी कि 27 मई 2009 की रात इन्होंने अपनी आखिरी सांस ली। लेकिन अगर बात करें इनके आलीशान घर की तो आपको बता दें कि Feroz Khan अपनी लग्जूरियस लाइफ जीते थे, जहां आज भले ही वो हमारे बीच ना हो, लेकिन अपने परिवार और बच्चों के लिए इन्होंने अपने पीछे करीब 280 करोड़ की संपत्ति छोड़ी है, जिनमें इनका 80 करोड़ का मुंबई का घर भी शामिल है। साथ ही बेंगलुरु में इनकी 100 करोड़ की जमीन है और एक फार्म हाउस भी है, जो इनके जाने के बाद इनके बेटे फरदीन खान के नाम हो गई है।
और इस घर में Feroz Khan ने अपने परिवार की सारी ज़रूरतों को ध्यान में रखकर ही डिज़ाइन करवाया था। बाहर से ये घर भले ही किसी आलीशान घर की तरह दिखता हो, लेकिन इसका इंटीरियर आपके होश उड़ा देगा। इस शानदार घर के अंदर खूबसूरत डेकोर है, जिसका रास्ता लिविंग स्पेस की ओर जाता है और इस घर के अंदर living room, dining room, kitchen से लेकर बार काउंटर तक की फैसिलिटीज मौजूद हैं। तो दोस्तों, आपको दिग्गज कलाकार Feroz Khan के इस आलीशान घर से रूबरू होकर कैसा लगा? आप अपनी राय हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही बॉलीवुड इंडस्ट्री से जुड़ी और भी ऐसी ही मसालेदार खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।